Hello everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सकें। तो आज मेरे बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे disorders of digestive system, ठीक है। तो ये हमारा सेकेंड लास्ट पार्ट है Digestive System का। इसके बाद मैं आपको समरी बताऊंगी, फिर एनसीईआरटी बूटी, उसके बाद बताऊंगी protein energy, malnutrition, kwashiorkor, marasmus, vitamin, इनके बारे में, ठीक है। So let's start with the disorders of the digestive system. देखिए, आ, बहुत ही कॉमन डिसऑर्डर्स है, रोज़मर्रा के जीवन में हम इन चीज़ों को फेस करते हैं, ठीक है। कई बार रोज़मर्रा की चीज़ों में इसको फेस नहीं भी करते, मतलब बहुत सारी ऐसी भी बीमारियां हैं Digestive System की जो कि रोज़ डेली नहीं होती, पर रोज़ कुछ ना कुछ तो हमको फील, मतलब रोज़, मतलब एक आध हफ्ते में तो हम इस इनके डिसऑर्डर्स को फील, फील करते ही हैं। तो हमको डेली बेसिस पे किसी ना किसी को सुन ही रहे होंगे, पेट दर्द हो रहा है, गला जल रहा है, एसिडिटी हो रही है, डकार आ रही है, जो है उल्टी आ रही है, कुछ ना कुछ होता ही रहता है, ठीक है। सो आज हमको इन्हीं कुछ डिसऑर्डर्स के बारे में बात करना है, ठीक है। So inflammation of the intestinal tract is most common alignment, ठीक है, due to the bacterial and viral infection. जब भी हम खाने के थ्रू कुछ भी खाते हैं तो उसके थ्रू बहुत सारे इन्फेक्शंस हमारे शरीर के अंदर चले जाते हैं। इवन हम वैसे हमारे शरीर में we have gastric juice, we have that saliva जो कि इन्फेक्शन को किल कर देता है, पर बहुत सारे इन्फेक्शन ऐसे होते हैं बच्चों जो किल नहीं हो पाते और वो आपके शरीर में अंदर चले जाते हैं। धीरे धीरे वो आपके अलग अलग पार्ट्स में रेप्लिकेट करते हैं। उन सेल्स का, जैसे मान लीजिए कि कोई बैक्टीरिया या कोई वायरस है, या सपोज that कि <clears throat> मैंने क्लॉस्ट्रीडियम टेटेनाई नाम का एक एनारोबिक, क्लॉस्ट्रीडियम बॉट्यूलिनम नाम का एक एनारोबिक बैक्टीरिया मैंने खा लिया। उसके बाद ये क्लॉस्ट्रीडियम बॉटुलिनम जो है ये फूड पॉइजनिंग का एक बैक्टीरिया है, बहुत ही भयंकर बैक्टीरिया है। इसको खाने के बाद आदमी मर भी सकता है। मतलब अगर आप लोगों ने ये सुना होगा कि भैया फूड पॉइजनिंग में आदमी मर गया, तो वो ऐसे ही लोग हैं जिसमें से सेवेंटी परसेंट लोगों को क्लॉस्ट्रीडियम का इन्फेक्शन हुआ रहा होगा। तो जब आप खाने के थ्रू क्लॉस्ट्रीडियम खा लेते हैं, मैं एक एग्जांपल बता रही हूँ, ऐसा किसकी भी, किसी भी बैक्टीरिया के साथ हो सकता है। तो क्लॉस्ट्रीडियम को कोई भी गैस्ट्रिक जूस मार पाए ये बहुत डिफिकल्ट होता है, तो वो जाता है आपके इंटेस्टाइन में, इंटेस्टाइन की जो है अंदर वो रेप्लिकेट करता है, जो भी न्यूट्रिशन तुम्हारे इंटेस्टाइन के अंदर भरा हुआ है, दे घपा घप, दे घपा घप, दे घपा घप, उसको पूरा खा जाता है। और उसके बाद अब आपके शरीर में कुछ इंटेस्टाइन में तो बचा नहीं, then it start ingesting, then it start eating the cells of your intestine, then your intestine showing the internal bleeding. और फिर जब आप एक्सक्रीट करने जाते हो तो उस जगह से आपको ब्लड आता है। This is called as dysentery.
What it called as dysentery. So there are so many reasons, ठीक है। उसके बाद आपकी सेल्स जो है उसको फाड़ देते हैं तो इलेक्ट्रोलाइट लॉस होने लगता है, तो आपका पानी भी बाहर जाने लगता है। तो कुल मिला के, अच्छा आपको एक और चीज़ बताऊं कि आप अपनी बॉडी में, आपको पता है डायरिया कब तक रहेगा, जब तक कि एक एक बैक्टीरिया आपके बॉडी से बाहर ना हो जाए। आपकी बॉडी में डायरिया आपको तब तक रहेगा जब तक एक एक इन्फेक्शन वाला बैक्टीरिया आपके शरीर से बाहर ना हो जाए या आप किसी एंटीबायोटिक को खाकर उसे मार ना दे। <coughs> ठीक है, आई बात समझ में? सो, कोई भी डायरिया भी बहुत सारे टाइप की होती है, प्रोटोजोआ से भी होती है लाइक एंटमीबा हिस्टोलिटिका, वायरल भी होती है जैसे कि रोटा वायरस बच्चों में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है रोटा वायरस। बैक्टीरियल भी होती है जैसे कंपाइलोबैक्टर, शिगेला, साल्मोनेला, विब्रियो, ठीक है। वैसे ही बहुत सारे टाइप की डायरिया होती है, पर अल्टीमेटली मोड ऑफ एक्शन यही है कि घुस जाओ, पूरा इंसान का न्यूट्रिशन खा लो, इंटेस्टाइन की दीवारों को तोड़ डालो और फिर जितना कुछ बचे वो सब ब्लड के थ्रू लॉस करो। बहुत सारे पानी लॉस करते हैं, बहुत सारे जो है लिक्विडी मटेरियल वेस्ट मटेरियल में बाहर करते हैं। तो मतलब कुल मिला के ये पूरा इंटेस्टाइन की वॉल को डैमेज कर देता है। उसके बाद हम एंटीबायोटिक खाते हैं तो हम बैक्टीरिया वायरसेस को मार देते हैं, फिर से इंटेस्टाइन रिपेयर हो जाती है, ठीक है। Now infections are also caused by the parasite of the intestine like tapeworm, roundworm, threadworm, hookworm, pinworm. तो मैंने आपको बताया था, अभी सिर्फ मैंने क्या नहीं बताया था आपको, पैरासाइट ही नहीं बताया था। तो देखो टेपवर्म से भी होता है, राउंड वॉर्म से भी इन्फेक्शन होता है, थ्रेड वॉर्म से भी होता है, पिन वॉर्म, हुक वॉर्म, ये सब Digestive System को डैमेज करने का काम करते हैं। वायरस में मैंने कौन सा बताया आपको, बोलेंगे? वायरस में मैंने आपको बताया रोटा वायरस, ठीक है। फिर मैंने बैक्टीरिया में कौन सा बताया, शिगेला, साल्मोनेला, विब्रियो, कंपाइलोबैक्टर, ठीक। उसके बाद मैंने आपको प्रोटोजोआ में कौन सा बताया, अमीबा, एंटीमीबा हिस्टोलिटिका, ठीक है। और आपने देखा कि आपके पास बहुत सारे वॉर्म्स भी होते हैं जो इंटेस्टाइन पे पाए जाते हैं और बहुत ज़्यादा इन्फेक्शियस होते हैं। और इवन मैंने आपको टेप वॉर्म, राउंड वॉर्म, इनके तो लाइफ साइकिल्स भी पढ़ाए हैं कि आप गंदी सब्जियों के थ्रू इनको खा लेते हो, ठीक है, गंदी सब्जियों के थ्रू आप इनको खा लेते हो, उसके बाद ये आपके शरीर में पहुंच जाते हैं और आपकी बॉडी के टिश्यूज़ को ही यूटिलाइज करने लगते हैं, ठीक है। सो पहला जो डिजीज़ हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, आ, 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 पहली जो डिजीज़ थी, ओके, पहली जो डिजीज़ थी वो थी कॉन्स्टिपेशन। यहाँ से शुरू करती हूँ मैं, ठीक है। So let's start, what is a constipation, ठीक है। देखिए ध्यान समझिए, what is a constipation. Whenever you लगाओ सो मच दम, बट ना निकले तुम्हारा बन, this is called as constipation, ठीक है। सो वेन एवर यू लगाओ ऊ सो मच दम, ना निकले तुम्हारा बन, this is called as constipation, ठीक है। तो क्या होता है कि जब आपके रेक्टम में बहुत समय तक फीसेस रह जाता है, वेस्ट रह जाता है, पॉटी रह जाती है, निकल नहीं पाती है, तो धीरे-धीरे वो क्या हो जाती है, बहुत ड्राई हो जाती है और उसको निकाल पाना is little bit difficult. This is called as constipation, ठीक है। क्यों होता है ये? आपके शरीर में पानी नहीं पियोगे, <coughs> समझो बात को, अगर आप पानी नहीं पीते हो ना, सपोज that कि मैं यूजुअली मैं इतना पानी नहीं पीती हूँ, तो पता है क्या होता है, तो पानी से याद आया कि थोड़ा पानी पी ही लेती हूँ, ठीक, नहीं तो पता चला कल सुबह कॉन्स्टिपेशन हुआ। तो अगर आप हम्म, हम्म, पानी नहीं पीते हो तो क्या होता है बताओ, अगर आपके शरीर में वाटर नहीं रहेगा तो आपके शरीर में पानी तो बॉडी को चाहिए ही है उतना, ठीक है। नॉर्मल बॉडी का जितना भी रिक्वायरमेंट है वो सब स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन से तो वो लेती ही है। अब बॉडी तो अपना रिक्वायरमेंट पूरा करेगी ही। अब अगर तुमने डेली नीड्स में पानी कम पिया तो वो क्या करेगी, फीसेस को एक्सक्रीट करने के लिए जितना पानी चाहिए ना वो भी पानी खींच लेगी, क्योंकि शरीर अपनी ज़रूरतों से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। समझे कि नहीं समझे? शरीर अपनी ज़रूरतों से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। जिस फीसेस को निकालने के लिए आपको जितना 99% वाटर होता है ना, उसमें आपने देखा तो उसमें जितना भी पानी 90% वाटर होता है, तो जितना भी पानी निकालने के लिए चाहिए वो भी पानी फिर खींच लेगी। तो आपका फीसेस क्या हो जाएगा, ड्राई, ड्राई हो जाएगा, तो रेक्टम में फंसा रहेगा, निकालने में बहुत तकलीफ होगी। दूसरी ये है कि अगर आपके खाने में, अच्छा इसको क्या कर सकते हैं आप, पानी तो पीजिए पीजिए, अगर आपके डाइट में फाइबर्स नहीं होते, ठीक है, तो भी फीसेस को एक्सक्रीट करने में बहुत तकलीफ होती है। इस क्योंकि फीसेस को फाइबर्स बल्क देते हैं, ठीक है, फीसेस को फाइबर बल्क देते हैं, उनको इतना सॉलिडिफाई नहीं होने देते। फाइबर का काम होता है पानी को एब्जॉर्ब करके रखना। समझ में आई बात? अगर तुम्हारे खाने में बढ़िया तरीके के फाइबर्स हैं, अगर आप वेजिटेबल्स खाते हैं, संतरा खाते हैं, मौसम्बी खाते हैं, नींबू खाते हैं, फाइबरस फूड खाते हैं, अन्न खाते हैं, रोटी खाते हैं, तो आपके शरीर में जो वेस्ट होगा उसमें भी फाइबर्स होंगे। फाइबर्स पानी को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, तो शरीर का अगर आपने पानी कम भी पिया है तो भी फाइबर्स इतना पानी तो रखते हैं कि शरीर अगर ले भी ले तो भी कुछ पानी उसमें बचा रहे ताकि निकालने में आसानी हो। समझ में आई बात? So please always use to drink the 5 litres of water in a day and eat so much of fibre, add the fibre into your diets, diet, ठीक है। तो it is the irregular bowel movement. Bowel movement का मतलब ये होता है, मतलब एक्सक्रीट करने की प्रोसेस, ठीक है। तो अगर आप दिन में, दिन में दो बार फ्रेश होते हो, दो बार निकालते हो एक्सक्रीटरी वेस्ट, तो it is called as bowel motion, ठीक है। तो आपका मोशन इरेगुलर हो, आप नहीं निकाल पाए, निकाल पाने में जो है तकलीफ हो, this is called as constipation. Eat so much fibre and drink बहुत सारा पानी, ठीक है। नाउ Let's start the indigestion. What is the indigestion? हालांकि स्टमक में मैंने आपको इंडाइजेशन के बारे में पढ़ाया भी था। इंडाइजेशन के अंदर हम लोग क्या पढ़ते हैं बच्चों? इंडाइजेशन के अंदर हम लोग पढ़ते हैं जैसे कि मान लीजिए आप लोग रात से पार्टी में खाना खा के आए, ठीक है। अब फैट को डाइजेस्ट होने के लिए एक्सप्लेनेशन सुनिए, बहुत इंपॉर्टेंट एक्सप्लेनेशन है, इसमें दो ही लाइन लिखी है पर मैं प्रॉपरली आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। अगर रात में आपने बहुत सारा फैट खाया तो फैट को डाइजेस्ट करने के लिए we need six to eight hours. How much hour? Six to eight hour. तो फैट को डाइजेस्ट करने के लिए हमें करीब छः से आठ घंटे के समय की ज़रूरत होती है, ठीक है। अब क्या होगा, आप समझिए बात को। और अगर पार्टी से आकर अपने बिस्तर पे आप धपक गए, लेट गए, नहीं किया आपने कोई काम, तो क्या होगा, तो आपका स्टमक जो है वो गैस्ट्रिक जूस सो जाओगे तो वैसे भी रात में धीरे निकलेगा, तो ऐसी कंडीशन में आपका जो खाना है वो डाइजेस्ट नहीं होगा। अब वही खाना, ठीक है, वो आपके आ, उसकी जो अब आपकी बॉडी में एच सी एल खाना, वो गैस्ट्रिक जूस में एच सी एल तो रहता ही है, एच सी एल के साथ वो खाना जो है वापस से पलट पलट कर आपके गले में आएगा। This is called as heartburn, pyrosis और इट इज कॉल्ड एज indigestion. समझ में आई बात? तो अगली बार जब आप खाना खाएं तो मेक श्योर कि आप बहुत ज़्यादा खाना ना खाएं। अगली बार जब आप खाना खाएं तो मेक मेक श्योर कि उसको प्रॉपरली डाइजेस्ट होने का समय देना पड़ता है, ठीक है। So when the food is not properly digested leading to feeling of fulfillness, ठीक है। तो अगर आपका खाना डाइजेस्ट प्रॉपरली नहीं होता तो हमेशा पेट ना भारी सा लगता है, ठीक है। ऐसा लगता है मतलब एक्चुअली जिसकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी स्लो रहती है शरीर की, शरीर के कार्य करने की क्षमता कम रहती है, उन्हें हमेशा ऐसा लगता है कि वो अभी तो खाए हैं, अभी ही तो खाए हैं। तो ये एक्टिविटी मतलब दिस एक्शन ऑफ फुलफिलनेस, हमेशा लगे पेट भरा हुआ है, तो इससे क्या होता है, this is called as indigestion. आप डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे क्योंकि मेटाबॉलिक एक्टिविटी ही स्लो है। The causes of anxiety is the inadequate enzyme secretion. हो सकता है कि आपके शरीर में इतना एंजाइम ही नहीं निकलता हो कि वो प्रॉपरली फूड को डाइजेस्ट कर सके, ठीक है। एंजाइटी, आप किसी भी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा घबराते हो, आपको पता है कि जब आप बहुत ज़्यादा डर जाते हैं ना तो ऐसे भी डाइजेशन स्लो हो जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि रिजल्ट आने वाला है तो ऐसा लगता है पॉटी चले जाए, ठीक है, बाथरूम आने लगती है। तो ऐसा होता है कि एंजाइटी, घबराहट में डाइजेशन जो है वो स्लो हो जाता है। फूड पॉइजनिंग हो गई है, ठीक है, आपको तो भी इंडाइजेशन में एग्जैक्टली फूड पॉइजनिंग में नहीं तो फूड पॉइजनिंग में तो उल्टियाँ होती हैं, ठीक है। Over reacting and spicy food, ये आपको मैंने अभी बताया, ठीक है।
Over eating, sorry over reacting नहीं, ओवर ईटिंग अगर आप बहुत ज़्यादा भी खा लेते हैं, ठीक है, तो भी ऐसा होता है कि जब आप बहुत ज़्यादा खा लेते हैं, स्टमक ओवर फिल्ड है, तो क्या होता है कि जो खाना है वो पलट पलट कर आपके गले से आता है, क्योंकि उस खाने में गैस्ट्रिक जूस से एच सी एल भी मिल रखा है, तो आपको हमेशा बर्न फील होगा। आपको बर्न खाने की वजह से फील नहीं हो रहा है, आपको बर्न एच सी एल की वजह से हो रहा है, क्योंकि जब आप खाने को ठूस ठूस कर अपने स्टमक में भरा था तो स्टमक में आप गैस्ट्रिक जूस मिल चुका है, तो जब आप डकार लेंगे तो आपको खट्टी डकारें आएंगी। खट्टी क्यों? एच सी एल की वजह से। आपको जलन होगी क्यों? एच सी एल की वजह से, ठीक है। सो, कभी भी ये सब काम अपने को नहीं करना चाहिए। एंजाइटी की बात नहीं करूंगी मैं, ओवर ईट मत करो, स्पाइसी फूड मत खाओ, and eat and drink so much water, ठीक है। नाउ नेक्स्ट देखेंगे, ये तो हमने पढ़ लिया था पहले ही। Now vomiting, let's start another thing is the vomiting. Vomiting क्या है? वॉमिटिंग का मतलब ये है कि अगर आपका स्टमक खाना स्टोर नहीं कर, उल्टी कहते हैं इसको अपन लोग, ठीक है, बेल बेल्चिंग तो डकार होती है, तो अगर आपका खाना जो है सही तरीके से पचा नहीं है तो वो क्या करता है, करके बाहर आ जाता है। कारण देखिए क्या है। So it is the ejection of stomach content through the mouth. This reflex action is controlled by the vomit center in the medulla. Feeling of nausea precede the vomiting. ठीक है, तो हमेशा होता क्या है कि जब आपको उल्टी आती है ना, तो आपको थोड़ी देर पहले से आपका लार ज़्यादा आने लगता है, आपको घबराहट लगने लगती है कि आपको उल्टी होगी, ठीक है। तो मेड्यूला एक सेंटर होता है जो स्टमक को ये सिग्नल देता है कि भैया ऐसा है कि ये जो खाना इनने खाया है ये सड़ा हुआ है, मतलब इसमें बैक्टीरियल एक्शन हो रहा है, वायरल एक्शन हो रहा है, इसको आपको बाहर करना है। ये जो खाना ये खाए हैं ओवर ईट कर ली है, इसको बाहर कर दो। ये जो खाना खाए हैं ये ओवर स्पाइसी है, इसको बाहर कर दो। तो अगर अच्छा, कई बार ऐसा होता है कि हम कुछ भी नहीं करते, हमें कुछ भी नहीं हो रहा है, फिर भी आपको उल्टियाँ होती हो जाती हैं, तो ऐसा कोई टेंशन नहीं है। Vomiting is the process of the that अगर आप इजेक्ट कर रहे हैं anything from the stomach content, this is called as vomiting. कारण क्या है? ओवर ईटिंग, स्पाइसी ईटिंग, घबराहट, माइग्रेन, ठीक है, कोई internal disease, bacterial and viral infection, there are n number of reasons of the vomiting. बस डेफिनेशन ये है कि if you are ejecting the stomach content outside, this is called as vomiting, ठीक है। तो पहले आपको घबराहट होगी, आप गंदा फील करेंगे, पसीना आएगा, लास्ट में आप, ठीक है। So look at this, he the man, आप आई डोंट थिंक सो कहीं बताने की ज़रूरत है मुझे, तो झकास आपने मूवी देखी होगी मास्क, आप देख सकते हैं। तो इन आ रही उल्टी, आ रही आ रही आ रही और आखिरी में कर ही दी इनने, ठीक है। नाउ डायरिया के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। This is the another disease. Diarrhoea क्या है? Abnormal frequency of bowel movement and increased liquidity of the fecal discharge is known as diarrhea. ठीक है, समझ में आई बात? अगर आपके नॉर्मल मोशन से आपकी बॉडी में मोशन इंक्रीज हो जाए, समझ में आई बात? अगर आपकी नॉर्मल, ओहो वेर इट इज, अगर आपकी बॉडी में नॉर्मल मोशन से मोशन इंक्रीज हो जाए तो इसे आप कहते हैं डायरिया। समझ में आई बात? इसमें मतलब अगर आप नॉर्मली एक बार जाते हैं एक्सक्रीट करने और अगर आप 20 बार जा रहे हैं, this is called as diarrhoea. कारण क्या हो सकता है? बहुत सारा कारण हो सकता है। मेनली इन्फेक्शन कारण होता है, वायरल, बैक्टीरियल, प्रोटोजोअल पैथोजन जब आपके खाने के थ्रू जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि पानी पूरी, पानी पूरी आप लोगों को पसंद ही होगी। पानी पूरी जो है, मैं इसको हमेशा एज अ एग्जाम्पल क्यों लेती हूँ कि सबसे गंदा खाना जो है ना यही होता है। मतलब होता तो बहुत टेस्टी है, पर आपने देखा होगा कि नेल्स इतने बड़े-बड़े होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद वो इसी में, आपको पता है कि आपके बॉडी में सबसे अधिक इन्फेक्शन किस जगह पे होता है? In the tip of your fingers, सबसे ज़्यादा इसी जगह पर इन्फेक्शन होता है। अब आप तुम सोचो कितना भी कोई भी साफ कर ले, मैं आपको बोल रही हूँ ना, कितना भी साफ कर लीजिए आप, पर इस जगह से आप कभी भी इन्फेक्शन को हटा पाना इज वेरी डिफिकल्ट। अगर वो बिना ग्लव्स के आपको पानी पूरी दे रहा है तो आपको पता है कि पानी में ई कोलाई जो बैक्टीरिया होता है वो हर 20 सेकेंड में डबल हो जाता है। मतलब अगर उसने एक बार अपना हाथ डाला होगा उस पानी में और अगर उसने 5 ई कोलाई छोड़े होंगे तो 20 सेकेंड में वो 10 हो जाएंगे और सुबह से शाम तक तो इतने हो जाएंगे कि तुम सोचो ही मत। तुम मान लीजिए कि अगर वो इन्फेक्शियस पानी है और अगर आपके इंटेस्टाइन में पहुंच गया तो आपको घर पहुंचना मुश्किल हो जाएगा, आपको रास्ते में ही जो है डायरिया शुरू हो जाएगा। समझ में आई बात? Most dangerous type of diarrhoea is the viral diarrhoea, बहुत खतरनाक होती है, ठीक है। अब डायरिया में होता क्या है, it will broken down of your intestine cell, जितना भी सेल का कंटेंट होता है वो सब बाहर आने लगता है। लूज मोशन इसको ही आप कहते हैं, intestinal content is coming out in the form of liquid. कभी-कभी आपकी इंटरनल ब्लड वेसल्स भी डैमेज हो जाती हैं तो आपके स्टूल से ब्लड भी आता है, this is called as dysentery. तो stool with the blood, liquid stool with the blood is called as dysentery, normal liquid stool is called as diarrhoea. अब आप खाते हैं एक एंटीबायोटिक ताकि वो बैक्टीरिया मर जाए और आपकी इंटेस्टाइन रिपेयर हो जाए। और आपको मैं एक चीज बता दूं बच्चों, आप तब तक मरते रहेंगे, मतलब आप सोचिए आपको 50 बार 100 बार डायरिया हो जाए, आप मर जाइए, पर जब तक आपके इंटेस्टाइन से एक एक बैक्टीरिया बाहर नहीं हो जाएगा आपको लूज मोशन होते ही रहेंगे।
समझ में आई बात? और डायरिया से तो हो सकता है पूरा शरीर इफेक्ट हो जाए। तो diarrhoea is a very dangerous disease. आदमी इतना ज़्यादा इसमें डिहाइड्रेट हो जाता है, पानी इतना ज़्यादा लॉस हो जाता है बॉडी का कि मतलब आदमी बेहोश हो जाता है, मर जाता है, कोमा में चला जाता है। तो इसको ध्यान रखना बड़ा ज़रूरी है। इसमें क्या है कि जो भी आप पानी और खाना खा रहे हैं, समझो बात को, कभी भी डायरिया में रोटी सब्जी नहीं दबाना चाहिए, क्योंकि जितना भी फूड तुम खा रहे हो एक्चुअली वो तुम नहीं खा रहे हो, वो तुम बैक्टीरिया को खिला रहे हो, वायरस को खिला रहे हो। तो जितना खाना तुम खाओगे ना, उनकी शक्ति उतनी बढ़ेगी। इसलिए लोग कहते हैं कि पानी बहुत सारा पीजिए, क्योंकि आप खाने को तो एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे, क्योंकि पूरी इंटेस्टिनल सेल्स तो डैमेज कर रखी हैं, तो हु विल एब्जॉर्ब द खाना, नोबडी। तो इसलिए आप खाना एब्जॉर्ब नहीं करेंगे, जैसा खाएंगे वैसा निकालेंगे। ईट बहुत सारा पानी ताकि बॉडी डिहाइड्रेट नहीं हो, ठीक है ना। ये तो कॉन्स्टिपेशन तो हो गया था, हाँ चलो। So inflammation in the intestinal tract, हालांकि मैंने इसको पहले पढ़ा दिया था। Inflammation in the intestinal tract is most alignment due to the bacterial and viral infection, ठीक है। तो आपकी इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन क्यों हो रहा है, सूजन क्यों हो रही है, क्योंकि इंटेस्टिनल सेल इन्फेक्ट इन्फेक्ट हो रही हैं, ठीक है। बहुत सारे वर्म्स हैं, tape worm, round worm, thread worm, ये सब भी इन्फेक्शन का कारण हो सकते हैं, ठीक है। नाउ जॉन्डिस, इस बीमारी के बारे में भी मैंने आपको पढ़ाया है। देखिए बाइल सॉल्ट्स जो होते हैं they are the excretory salt, समझ में आई बात। आप बाइल सॉल्ट को शरीर में नहीं रख सकते, they are the excretory product. Bile pigments, ये सब एक्सक्रीटरी वेस्ट होता है, इसको आप रख ही नहीं सकते। बाइल सॉल्ट का एक काम होता है इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट, जो कि मैंने आपको पढ़ाया है। अब किसी कारणवश हो सकता है कि आपकी बॉडी में किसी कारणवश अगर ये बाइल सॉल्ट आपके शरीर में रहने लगे, ठीक है, अगर ये बाइल सॉल्ट आपके शरीर में वापस आ जाए, ठीक है, अगर ये वापस आ जाए तो this is the very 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 big defect, ठीक है। तो आपका शरीर ना ऐसा पीला होने लगता है। लुक एट द मैन, आपको कोई भी चीज सफेद दिख रही है क्या, बोलो। इसलिए अच्छा आंख देखो, सबसे पहला जो फर्स्ट इंडिकेशन होता है ना वो स्किन और आईज ही होते हैं। लोगों को जॉन्डिस देखना है ना तो वो ऐसे ही देखता है, एनीमिया देखना है तो ऐसा ही देखता है, क्योंकि आंख में सबसे जल्दी इफेक्ट होता है। ओके, सो जॉन्डिस इस डिसऑर्डर में आपको जो बाइल पिगमेंट्स होते हैं जैसे बिलीरुबिन और बिलीवर्डीन, ठीक है, मेनली येलो कलर का कौन सा होता है, बिलीरुबिन, बिलीवर्डीन तो ग्रीन होता है। बाइल सॉल्ट तो ठीक है, पर बाइल पिगमेंट अगर आपका लीवर इम्पेयर्ड है, समझे बात को, अगर आपका लीवर इम्पेयर्ड है तो आपके जो बाइल पिगमेंट हैं वो आपके रक्त में आने लगते हैं। कहाँ आने लगते हैं, रक्त में आने लगते हैं। और क्योंकि वो वेस्ट मटेरियल है, ठीक है। नॉर्मल पिगमेंट आ जाए तो कोई टेंशन नहीं, क्योंकि वो वेस्ट मटेरियल है और वो वेस्ट मटेरियल आपके पूरे शरीर में डिपॉजिट होता जाता है, आँख में, नाक में, कान में, मुंह में और स्किन में। आपको पता है कि आपकी जो मान लीजिए तेरह चौदह परसेंटेज कहते हैं आपको इसको आप पीलिया जॉन्डिस को मेजर करने के लिए, लोगों को जॉन्डिस इतनी भयंकर हो जाती है बच्चों कि जिस चादर में वो लेटते हैं ना वो चादर भी येलो हो जाता है, क्योंकि ये जो बाइल पिगमेंट्स हैं ये स्किन को डिफ्यूज़ करके बाहर भी आने लगते हैं। और फिर जब इस स्थिति में आ गए हो तो फिर भैया ऐसा है कि स्वर्ग पहुंचने की तैयारी कर लो, ठीक है। तो jaundice is a very very devastating disease, समझ में आई बात? अगर आपको है तो इसके लिए आपको, अच्छा इसके लिए कोई क्योर और कोई दवाई नहीं है। अगर आप सोचते हैं कि फलाना ढेम का दवाई खा लेंगे तो कोई दवाई है ही नहीं। आपको इस बीमारी से बचने के लिए अपना लीवर स्वस्थ रखना पड़ेगा, समझ में आई बात? और इसकी कोई एज नहीं होती है, from the new born baby to the मरने वाले बूढ़े तक को हो सकता है, और न्यू बॉर्न बेबीज को तो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो इसमें आपका जो ब्लड में बाइल पिगमेंट का आ जाना and deposition of all the bile pigment into your different parts of the body, this is called as jaundice. This is due to the impairment of the liver, हाँ बस ठीक है। सो लीवर इसका मेनली अफेक्टेड होता है। अच्छा देखो सीधी बात है ना, वेस्ट तो कहीं भी कलेक्ट होगा तो इससे आपका लीवर तो अफेक्ट होता है, शरीर के हर जगह इफेक्ट हो जा, इफेक्टेड होती है, क्योंकि पूरे जगह पर वेस्ट जो है वो कलेक्ट होता जा रहा है, ठीक है। अरे ये वॉमिटिंग क्यों आता है यार बार बार? चलो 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 चलो, तो जॉन्डिस हो गया, ठीक है, और हार्मोन हो गया, अरे हार्मोन हो गया क्या, वॉमिटिंग हो गया, डायरिया हो गया, इंडाइजेशन हो गया, कॉन्स्टिपेशन हो गया, ठीक है। सो ये हो गया। अब एक काम करो तुम लोग पहले, ठीक है, मैं एक एक करके देती जाती हूँ। वॉमिटिंग का एक स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, ठीक है, फिर डायरिया का ले लो, कॉन्स्टिपेशन का ले लो, इंडाइजेशन का ले लो, ठीक है, तो ये ले लो आप। आखिरी में हम लोगों ने जॉन्डिस पढ़ा, ठीक है, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं आगे आपको पढ़ाती हूँ। स्क्रीनशॉट तुमने ले लिया होगा और ये आपके डिसऑर्डर्स यहाँ पे खत्म हो गए, ठीक है। तो इतने ही डिसऑर्डर्स आपको पढ़ने हैं, हालांकि पढ़ने के लिए तो एन नंबर ऑफ डिसऑर्डर्स है आपके पास, पर पढ़ना आपको यही है सिर्फ, ठीक है। नाउ अब हम लोग अब खत्म करने वाले हैं समरी ऑफ द Digestion. इसी के साथ मैं ले ले रही हूँ, ये पार्ट पढ़ा दे रही हूँ आपको, क्योंकि इसके बाद हम बूटी पढ़ेंगे, ठीक है। So summary of the digestion में what you have to learn, क्या पढ़ना है इसमें ध्यान से देखिए। समरी ऑफ द Digestion में सबसे पहले हम लोग एक एक पार्ट जो हम सब कुछ पढ़ चुके हैं, बस मैं आपको बताऊंगी कि इस पार्ट में आपने क्या किया था। सिर्फ समरी है, जस्ट रिवीजन है, उसके बाद हम एनसीईआरटी कवर करेंगे, ठीक है। सबसे पहले बकल कैविटी। बकल कैविटी में क्या होती है, बकल कैविटी में क्या डाइजेस्ट होता है बच्चों? बकल कैविटी में स्टार्च डाइजेस्ट होता है। क्यों डाइजेस्ट होता है? क्योंकि बकल कैविटी में सलाइवरी ग्लैंड होती है जो कि सलाइवा का सिक्रीशन करती हैं।
सलाइवा की सिक्रीशन में एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है सलाइवरी एमाइलेज, जिसका दूसरा नाम होता है टाइलिन। इसका पीएच होता है 6.8। आप टोटल 30% स्टार्च यहाँ पर डाइजेस्ट करते हैं। कितना? 30% स्टार्च बकल कैविटी में तोड़ते हैं। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ उसको तो सही रहेगा। आप 30% स्टार्च जो है यहाँ पर डाइजेस्ट करते हैं इनटू द माल्टोज। ठीक है, स्टार्च क्या होता है? स्टार्च एक प्रकार का पॉलीसैकेराइड होता है। It means it is the polymer of the glucose. ठीक है, what it is? It is the polymer of the glucose. ठीक है, now oesophagus, what is oesophagus? Oesophagus में कोई ग्लैंड नहीं होती। ठीक है, नो ग्लैंड्स इनके पास नहीं होती, इसलिए नो एंजाइम, इसलिए कोई पीएच नहीं, इसलिए नो Digestion. ठीक है, इनके में कोई Digestion नहीं होता। ठीक है, क्योंकि इनके पास कोई एंजाइम ही नहीं होता है। ठीक है, then what is the work of oesophagus? Oesophagus का वर्क कहाँ पे लिख देती हूँ? यहाँ पर लिख देती हूँ मैं, यहाँ पे लिख देती हूँ। ठीक है, वर्क क्या है इसोफेगस का? इसोफेगस का वर्क है फूड को कहाँ से कहाँ की ओर पहुंचाना, फूड को माउथ से स्टमक की ओर पहुंचाना, ये इसका वर्क होता है। ठीक है, नाउ स्टमक किस शेप का होता है बच्चों? जे शेप का होता है। ठीक है, स्टमक का शेप क्या होता है? जे शेप का होता है। कितने पार्ट होते हैं? तीन। पहला पार्ट क्या है? कार्डियक। दूसरा पार्ट क्या है? फंडस। तीसरा पार्ट क्या है? पाइलोरिक। ठीक है, सबसे ज्यादा एंजाइम कौन से पार्ट से निकलते हैं? फंडस से। So we have three parts of the stomach, cardiac, fundus and pyloric. So this is, this part is the cardiac, this part is the fundus, this part is the pyloric. ठीक है, so we have three parts in the stomach, cardiac, fundus and pyloric. Stomach का काम होता है गैस्ट्रिक जूसेस को निकालना। स्टमक का काम क्या है बच्चों? गैस्ट्रिक जूस निकालना। गैस्ट्रिक जूस में क्या होना चाहिए? गैस्ट्रिक जूस में एचसीएल होना चाहिए, गैस्ट्रिक जूस में एंजाइम्स होने चाहिए, गैस्ट्रिक जूस में म्यूकस होना चाहिए। फंडस जो स्टमक का पार्ट होता है, it is the main part of the stomach, जो कि गैस्ट्रिक जूस निकालने का काम करता है। ठीक, मतलब एक्चुअली गैस्ट्रिक जूस नहीं, एंजाइम्स निकालने का काम करता है। फंडस पार्ट में मेनली गैस्ट्रिक ग्लैंड्स पाई जाती हैं।
ये गैस्ट्रिक ग्लैंड्स बहुत प्रकार के एंजाइम्स निकालते हैं, जैसे कि पेप्सिन। पेप्सिन प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है, ठीक है। रेनिन, रेनिन काव्स और इन्फेंट्स में पाया जाता है जो प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है, ठीक है, ये अपने में नहीं पाया जाता। गैस्ट्रिक लाइपेज सिर्फ 1% इमल्सिफाइड लिपिड, ठीक है, 1% इमल्सिफाइड फैट ही सिर्फ गैस्ट्रिक लाइपेज डाइजेस्ट करता है, बाकी कुछ भी डाइजेस्ट नहीं होता। स्टमक के पाइलोरिक पार्ट पे से निकलती है गैस्ट्रिन हार्मोन, ठीक है। फंडस पार्ट में सेल्स होती है, ऑक्सिंटिक सेल्स, जो कि एचसीएल भी निकालती हैं, ठीक है। सो गैस्ट्रिक जो आपका पाइलोरिक पार्ट है वो गैस्ट्रिन हार्मोन निकालता है। फंक्शन मैंने इसके पहले लेक्चर में पढ़ाया। पीएच कितना होना चाहिए स्टमक का? पीएच होना चाहिए 1.8 टू 3.2। यहाँ पर पीएच बहुत ज़्यादा एसिडिक, मैं पूरा रिवीजन करा दे रही हूँ, ठीक है। यहाँ पर पीएच बहुत ज़्यादा एसिडिक होता है क्योंकि स्टमक पे पाए जाने वाले एंजाइम सिर्फ एसिडिक पीएच पे ही काम करते हैं। इसलिए जब आप खाने को स्टमक से ड्यूडिनम में भेजते हो, so you have to neutralize the acidity of the food, because उस फूड से, फूड जो आ रहा है स्टमक से उसमें एचसीएल भी मिला हुआ है। So pepsin protein, rennin casein which is a milk protein और गैस्ट्रिक लाइपेज फैट को डाइजेस्ट करता है। प्रोटीन को किस में कन्वर्ट करते हैं? पेप्टोन्स में, ठीक है। केसिन किस में कन्वर्ट करता है? कैल्शियम पैराकैसिनेट में, और कैल्शियम पैराकैसिनेट को पेप्टोन में कन्वर्ट करता है पेप्सिन। पेप्सिन का एक्शन क्यों है? क्योंकि इतना पेप्सिन नहीं है इनके पास कि ये तुरंत पेप्टोन में कन्वर्ट कर पाए। So they can convert the casein into the calcium paracaseinate which is the curd. So they can convert, बच्चा लोग, they can convert the milk into the curd, then we will convert the curd into the peptone, ठीक है। What is the peptone? Peptone is the smaller part of the protein, ठीक है। So we digest the larger part protein into the smaller one which is called as peptone, ठीक है। It is called as peptides also, ठीक है। Now fats को हम लोग तोड़ेंगे फैटी एसिड और ग्लिसरॉल्स में, only 1%। Now let's talk about the liver, okay, done. Liver जो है इसे हम हिपर भी कहते हैं। लीवर में जो सेल्स होती हैं उन्हें हम हिपैटोसाइट्स भी कहते हैं, ठीक है। लीवर में को हम हिपर भी कहते हैं। लीवर में जो सेल्स होती हैं उन्हें हम हिपैटोसाइट्स भी कहते हैं। ये जो जूस निकालती हैं वो होता है बाइल। बाइल में कोई एंजाइम नहीं होता, बाइल में होते हैं सॉल्ट और बाइल में होता है पिगमेंट। ये सॉल्ट इतना प्रोमिनेंट और बेहतरीन होता है कि वो फैट को छोटे टुकड़ों में तोड़ सकता है। तो बाइल और पैंक्रियाटिक जूस, मैं फिर से समझाऊं, आप चाहते हैं, वैसे मैं पढ़ा चुकी हूँ।
बाइल और पैंक्रियाटिक जूस एक कॉमन डक्ट से, जिसे हम हिपैटोपैंक्रियाटिक डक्ट कहते हैं, ड्यूडिनम में खुलते हैं, जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन का पहला पार्ट होता है। ठीक है, सो, अ, अ, जो आपका मैंने पढ़ाया था ना, पैंक्रियाज से जो डक्ट होती है पैंक्रियाटिक डक्ट, बाइल डक्ट आ रही है लीवर से, दोनों आपस में जुड़ गई। ठीक है, बहनें हैं दोनों, दोनों जुड़ गई और वो क्या बनाई, हिपैटोपैंक्रियाटिक डक्ट। हिपैटोपैंक्रियाटिक डक्ट ड्यूडिनम में खुली, मतलब ड्यूडिनम में बाइल जूस भी रिसीव होता है और पैंक्रियाटिक जूस भी रिसीव होता है। बाइल जूस जो ड्यूडिनम में रिसीव हो रहा है उसमें किसी भी प्रकार का कोई एंजाइम नहीं होता बेटा, इसमें सिर्फ पिगमेंट्स और सॉल्ट होते हैं। सॉल्ट जो होता है ये हेल्प करता है इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट में। ऑप्टिमम पीएच कितना होना चाहिए बाइल जूस का? 7.1 टू 8.2। सेम ऐसा ही पीएच पैंक्रियाटिक जूस का भी होता है। खाना जब स्टमक से ड्यूडिनम में आता है तो वो बहुत ज़्यादा एसिडिक होता है। आपने देखा कि स्टमक का पीएच कितना एसिडिक होता है, तो वो बहुत ज़्यादा एसिडिक होता है। तो सबसे पहले बाइल और पैंक्रियाटिक जूस ही उस खाने की एसिडिटी को न्यूट्रलाइज करते हैं। इसीलिए पैंक्रियाज से जो सिक्रेटिन नाम का जो एंजाइम है वो फायरमैन ऑफ द इंटेस्टाइन है। सिक्रेटिन ड्यूडिनम से निकलता है, ये it's not enzyme, it's is a hormone. ठीक है, ड्यूडिनम की वॉल से निकलने वाला यह हार्मोन पैंक्रियाज के नॉन एंजाइमेटिक पार्ट को एक्टिव करता है। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा, जब नॉन एंजाइमेटिक पार्ट एक्टिव हो जाएगा बाइल जूस और पैंक्रियाटिक जूस का, तो सारे आयंस एक्टिव हो जाएंगे। दे ऑल आर सॉल्ट्स. ठीक है, नमक होता है ये, N A S C O three, N A C L, ये सब कुछ होता है। तो जब वो खाने में मिलता है तो खाने की एसिडिटी न्यूट्रलाइज हो जाती है। मैंने आपको मेथड भी पढ़ाया है, आप फिजियोलॉजी पार्ट वन का लेक्चर लगाइए। ठीक है, सो पेंक कोई एंजाइम नहीं होता, mainly bile salt fat fat पर काम करते हैं और उसे छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं, जिसे हम इमल्सिफिकेशन कहते हैं। अब इन छोटे टुकड़ों को आप इंटेस्टाइन से आसानी से मूव करके, इंटेस्टिनल ल्यूमेन से, इंटेस्टिनल ल्यूमेन से आसानी से मूव करके इंटेस्टाइन की सेल्स के अंदर पहुंचा सकते हो। Now let's talk about the pancreas. Pancreas is the complete gland. Pancreas जो भी जूस निकालता है उसे हम कंप्लीट डाइजेस्टिव जूस कहते हैं। पैंक्रियाज में जो सेल्स होती हैं उन्हें हम कहते हैं एसिनी। पैंक्रियाज का स्ट्रक्चर जब मैंने आपको पढ़ाया था तो मैंने आपको बताया था कि सेंटर पर जो सेल्स होती हैं वो हार्मोन्स निकालती हैं, जैसे अल्फा सेल ग्लूकागन निकालती है, बीटा सेल इंसुलिन निकालती हैं, डेल्टा सेल सोमैटोस्टैटिन निकालती हैं और पीपी सेल्स पॉलीपेप्टाइडिक हार्मोन निकालती हैं, जो कि हार्मोनल कंट्रोल करता है।
उसके बाहर जो सेल्स रहती हैं उन्हें हम पैंक्रियाटिक एकनी कहते हैं, जो अपने पैंक्रियाटिक जूस को सिक्रीट करती हैं through the pancreatic duct. Pancreatic duct will join and they will make the main pancreatic duct which open into the duodenum by the joining of bile duct. ठीक है, नाउ तो इसे आप कहते हैं acini, acini. Okay, there are n number of enzymes जो कि पैंक्रियाटिक जूस में निकलते हैं। पहला एंजाइम बच्चों क्या है? पहला एंजाइम है ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन का इनएक्टिव फॉर्म मैंने लास्ट क्लास में ही पढ़ाया है ये सब कुछ, मैंने कुछ अलग से थोड़ी पढ़ा रही हूँ, मैं ये सब लास्ट क्लास में पढ़ा चुकी हूँ, मैं जस्ट रिवीजन करवा रही हूँ आपको, क्योंकि समरी ऑफ Digestion है। ऐसी एक समरी हम एनसीईआरटी में भी अभी पढ़ेंगे, रिवीजन करवा करवा के इतना रिवीजन करवा दूंगी Digestion उंगलियों में घूमे। ठीक है, ट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन एक प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम है, हालांकि इसका इनएक्टिव फॉर्म होता है ट्रिप्सिनोजन, जो कि एंट्रोकाइनेज नाम के एंजाइम की प्रेजेंस में कन्वर्ट होता है ट्रिप्सिन में। ट्रिप्सिन बड़े प्रोटीन्स को लार्जर पेप्टाइड्स, पॉलीपेप्टाइड्स या पेप्टोन्स में कन्वर्ट करता है। We can't convert the protein into the amino acid. We can convert but one or two amino acid, पर पूरे अमाइनो एसिड कन्वर्ट होंगे into the small intestine through the intestinal juice. Now chymotrypsin, इसका भी पीएच 7.1 टू 8.3 ही रहता है। अच्छा, ये जो ट्रिप्सिन रहता है ना, ये ब्लड प्रोटीन पे भी वर्क करता है। ट्रिप्सिन को हम ब्लड प्रोटीन को कोगुलेट करने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वो ब्लड प्रोटीन को तोड़ देता है, टूटेगा प्रोटीन तो ऑटोमेटिकली चीज़ें कोगुलेट होंगी। ठीक है, नाउ काइमोट्रिप्सिन ये क्या करता है, ये भी सेम काम करता है और ये भी सेम प्रोटीन पर ही वर्क करता है। वैसे ये सारे ही प्रोटीन पे वर्क करता है, मेनली ये मिल्क प्रोटीन पे वर्क करता है, मिल्क प्रोटीन को कोगुलेट करता है और इसमें भी पेप्टोन और पॉलीपेप्टाइड ही बनते हैं। तो काइमोट्रिप्सिन और ट्रिप्सिन का एक्शन सेम ही है। देखिए, प्रोटीन्स अगर मान लीजिए स्टमक में टूट गए हैं तब तो कोई बात ही नहीं है, स्टमक में टूट गए हैं तो वो भी पेप्टोन्स और पॉलीपेप्टाइड के फॉर्म में ही आ रहे हैं, तो ये उसको नहीं तोड़ेगा। पर अगर कुछ बच गया है देन ट्रिप्सिन और काइमोट्रिप्सिन जो होंगे वो दोनों जो हैं प्रोटीन को तोड़कर पेप्टोन और पॉलीपेप्टाइड में कन्वर्ट करेंगे। पेप्टोन क्या है? These are the smaller peptides and polypeptide is a very larger peptide. जब ये सब मिलते हैं ना, सारे पेप्टाइड्स इधर उधर जो बिखरे पड़े हैं तो प्रोटीन बनता है। What is a peptide? It is a bond in between the two amino acid. What is a polypeptide? There are if this there are so many peptide bond present in a protein, this is called as polypeptide. Now, carboxypeptidase, आपने जो पॉलीपेप्टाइड बनाया है उसको दो दो के ग्रुप में बांट दो, ठीक है। जो इतनी बड़ी चेन बनाई है उसको आप क्या करो, दो दो के ग्रुप में आराम से बांटते जाओ, ठीक है। पढ़ाया भी मैंने आपको कि if you have this much of बड़ा प्रोटीन, Make the smaller protein, this is called as polypeptide. Polypeptide को दो दो के ग्रुप में बांट दो, जैसे डाईपेप्टाइड और एक आधा अमाइनो एसिड निकाल दो, सारे मत निकाल देना क्योंकि ये डाईपेप्टाइड को तोड़ेगा इंटेस्टिनल जूस, ठीक है। नाउ कार्बोक्सी पेप्टाइडेस, नाम ही ये है कि ये पेप्टाइड्स बॉन्ड पे काम करेगा, वही पॉलीपेप्टाइड चेन पे, ठीक है। एमाइलेस, इसे हम पैंक्रियाटिक एमाइलेस भी कहते हैं। 70% स्टार्च पैंक्रियाटिक जूस से डाइजेस्ट होने का कारण ये है कि स्टार्च को डाइजेस्ट होने के लिए सेवन टू एट पीएच चाहिए बच्चों, ठीक है। माउथ का पीएच 6.8 है, इसलिए हम सिर्फ 30% स्टार्च ही वहां डाइजेस्ट कर पाते हैं। 70% स्टार्च को लिख देती हूँ मैं यहाँ, पूरा पीएच इतना ही है, ठीक है। तो स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करने का काम करता है। पीएच is 7.1 to 8.3। Lipase को आप स्टीएप्सिन्स भी कहते हैं, इंपॉर्टेंट है, ये नीट का क्वेश्चन बन सकता है। लाइपेस को हम स्टीएप्सिन्स भी कहते हैं, ये फैट को ग्लिसरॉल और फैटी एसिड में कन्वर्ट करता है। अच्छा, अगर लाइपेज नहीं होगा तो फैट कभी इंटेस्टाइन के पार कर ही नहीं पाएगा। Lipase, pancreatic lipase fatty acid और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट हो जाता है, फिर उसके बाद ये बाइल सॉल्ट से जुड़कर इसको भेजते हैं कहाँ पर, इंटेस्टाइन की सेल पे, फिर वो ट्राइग्लिसराइड बनता है, फिर वो प्रोटीन से जुड़कर लिम्फेटिक वेसल में जाता है। न्यूक्लिएजेस भी पाए जाते हैं पैंक्रियाटिक जूस में, जो आरएनए और डीएनए को न्यूक्लियोटाइड में कन्वर्ट कर देते हैं, न्यूक्लियोसाइड में भी थोड़े बहुत कन्वर्ट हो जाते हैं। वैसे न्यूक्लियोटाइड से न्यूक्लियोसाइड जो है, न्यूक्लियोसाइड से free sugar and free bases convert होते हैं इंटेस्टिनल जूस में, ठीक है। Now small intestine, small intestine में जो ग्लैंड्स होती हैं बच्चों, उन्हें हम कहते हैं crypts of Lieberkuhn. Small intestine में जो ग्लैंड होती है उसे हम कहते हैं क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकुन, ठीक है। क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकुन जो एंजाइम निकालते हैं, क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकुन मतलब इंटेस्टिनल ग्लैंड, पोजीशन कहाँ है मैंने बताया आपको, ठीक है। बहुत ही सारे एंजाइम निकालते हैं, ठीक है। ये न्यूक्लियोसाइडेज है, ठीक है, not nucleotidase. Okay, enterokinase, pH पूरे इंटेस्टिनल जूस का कितना है, सिक्स सेवन पॉइंट सिक्स। ओके, पहला एंजाइम क्या है, एंटेरोकाइनेज। एंटेरोकाइनेज ड्यूडिनम की दीवारों से निकलने वाला वो एंजाइम है जो ट्रिप्सिनोजन को इनएक्टिव फॉर्म से एक्टिव करता है ट्रिप्सिन में, क्योंकि जब तक पैंक्रियाटिक जूस में ट्रिप्सिन एक्टिव नहीं होगा, पैंक्रियाटिक जूस का कोई भी एंजाइम एक्टिव नहीं हो सकता। So enterokinase is the hormone which is released by the releases by the wall of the duodenum, ठीक है। उसके बाद this hormone helps in what? This hormone helps in the conversion of inactive trypsinogen into the active trypsin, which is responsible for the protein digestion, ठीक है। Now एरिप्सिन, ठीक, ये भी पेप्टाइड, हालांकि ये मैंने आपको पढ़ाया नहीं, पर लेटेड भी बहुत सारे एंजाइम है, ये पेप्टाइड्स को डाईपेप्टाइड और अमाइनो एसिड में कन्वर्ट कर देता है। मैडम आपने हमको बोला था कि पैंक्रियाटिक जूस से सारे पॉलीपेप्टाइड डाईपेप्टाइड में कन्वर्ट होते हैं, पर बेटा अगर कोई पॉलीपेप्टाइड बच गया होगा तो उसको जाने थोड़ी देंगे, उसे भी इरेप्सिन डाईपेप्टाइड और कुछ अमाइनो एसिड में कन्वर्ट करता है। डाईपेप्टाइड को तोड़ने के लिए इंटेस्टाइन में एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है डाईपेप्टाइडेज। डाईपेप्टाइडेज पेप्टाइड बॉन्ड्स को तोड़कर फ्री अमाइनो एसिड बनाता है, ठीक है। लाइपेज, इंटेस्टाइन की लाइपेज भी सेम काम करती है, फैट्स को तोड़कर फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट करती है ताकि फैटी एसिड और ग्लिसरॉल से बाइल सॉल्ट जुड़ सके, मिसल बना सके और फिर उसे इंटेस्टाइन की सेल तक डिलीवर कराया जा सके। नाउ माल्टेज, स्टार्च के Digestion प्रोसेस के दौरान हमने स्टार्च को तोड़कर माल्टोज में कन्वर्ट किया था। अब इस माल्टोज में दो ग्लूकोज यूनिट जुड़ी हुई हैं। माल्टोज में क्या जुड़ा हुआ है? ऐसे ही दो ग्लूकोज यूनिट जुड़ी हुई है ना, अरे बोलो ना, ठीक। अब इसके बीच के बॉन्ड को तोड़िए ताकि दो ग्लूकोज अलग हो सके, तो माल्टेज इस्तेमाल करिए। माल्टेज की उपस्थिति में माल्टोज ग्लूकोज दो ग्लूकोज में टूट जाता है। ऐसे ही सुक्रेज जो है वो तोड़ता है सुक्रोज को ग्लूकोज और फ्रक्टोज में। लैक्टेज लैक्टोज को तोड़ता है ग्लूकोज और गैलेक्टोज में। फ्रक्टोज, ग्लूकोज, गैलेक्टोज ये तीनों एक ही शुगर है, मोनोसैकेराइड है, बस रूप अलग अलग है, ठीक है। नाउ न्यूक्लियोटाइड्स, ठीक, डीएनए से अगर फॉस्फेट निकाल दें तो बनेगा न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइडेज की प्रेजेंस में, ठीक है, न्यूक्लियोटाइडेज, न्यूक्लियोटाइड, ओके, तो डीएनए से अगर आपने डीएनए है बनाया, आपने डीएनए जो है अगर आपने न्यूक्लियोटाइडेज लगाया तो न्यूक्लियोटाइड्स पे एक्ट करेगा, फॉस्फेट निकल जाएगा, उससे बनेगा न्यूक्लियोसाइड्स, ठीक है। तो न्यूक्लियोटाइडेट्स की उपस्थिति में nucleotides, what is a nucleotide? पूरा डीएनए किससे बना है? न्यूक्लियोटाइड से तो बना है। न्यूक्लियोटाइड क्या होता है? न्यूक्लियोटाइड मतलब शुगर, बेसिस और शुगर, बेसिस और फॉस्फे, फॉस्फेट, ठीक है। न्यूक्लियोटाइड में और क्या क्या होता है? न्यूक्लियोटाइड मतलब DNA. There are so many nucleotide जो कि मिलकर डीएनए का फॉर्मेशन करते हैं। बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड होते हैं जो डीएनए का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। अब इस न्यूक्लियोटाइड में हमने एक डीएनए में एक एंजाइम डाल दिया जिसका नाम है न्यूक्लियोटाइडेज। न्यूक्लियोटाइडेज जो होता है वो न्यूक्लियोटाइड को तोड़ता है। न्यूक्लियोटाइड को तोड़ेगा तो सबसे पहले क्या निकल जाएगा? फॉस्फेट। अब आपके डीएनए में सिर्फ बचा है नाइट्रोजनस बेस और शुगर। अब हमें शुगर को भी हटाना है, then will add nucleosidase. Nucleosidase अगर साई मतलब शुगर, टाई मतलब फॉस्फेट, तो आपने साइडेज डाला तो शुगर भी हट जाएगी, तो बचा क्या? नाइट्रोजनस बेस, तो सब कुछ अलग अलग हो गया।
तो आपके इंटेस्टिनल जूस में न्यूक्लियोटाइडेज होता है जो कि डीएनए को तोड़कर फॉस्फेट हटा देता है, बचा न्यूक्लियोसाइड। न्यूक्लियोसाइडेज भी होता है जो कि शुगर को भी अलग कर देता है और बेसिस को भी अलग कर देता है। नाउ लार्ज इंटेस्टाइन जो होती है इसमें किसी भी प्रकार का कोई डाइजेस्टिव एंजाइम नहीं होता। There is no digestive enzyme present into the large intestine. There are, uh, digestion होगा भी तो सीकम के माइक्रो ऑर्गेनिज्म से ही होता है, कोलन के माइक्रो ऑर्गेनिज्म से ही होता है, मेनली सीकम में होता है जो कि सेल्यूलोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट करते हैं, then glucose is absorbed by the caecum as well as the colon. तो there is no digestion, significant digestion takes place into the large intestine because there is no significant enzyme present over here. So digestion will starts from the mouth and ends up to the small intestine. The maximum digestion duodenum, completed digestion jejunum, maximum absorption ileum. Ileum में हम सब कुछ absorb कर सकते हैं, विटामिन बी ट्वेल्व सब कुछ, इवन आयरन जो है हम आयरन और कैल्शियम हम ड्यूडेनम से एब्जॉर्ब करते हैं, तो वहाँ पे विलाइज होते हैं। तो ये सब कुछ हम लोगों ने आज की क्लास में पढ़ा। So this is all about the summary of the digestion. What we have learned in this class. We have learned so many abnormalities of the digestion. We have, uh, learned, uh, the summary of the digestion from the mouth to the large intestine. इसके अलावा अब इतनी कितनी रिवीजन करवाऊँ, नेक्स्ट क्लास में एनसीईआरटी भी पढ़ाऊंगी। So see you in the next class. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए और अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.